लेकिन इसका मतलब यह नहीं है अगर वो गंजे है तो आप भी होंगे स्ट्रेस की वज़ा से डाइट की वज़ा से हर फॉलो रहा हूँ सारी चीजों के लिए यह रूटीन है नाचुरल है इसके अंदर एक ड्रिंक है ब्रेकफास्ट में जो स्पेशली बनाई है एर लॉस के वाला थोड़ा sensitive which is hair loss because इंडिया में बाल गिरने को बाल जढने को बहुत सीरिसली लिया जाता है कई लोग depression में चले जाते हैं lack of confidence पहले रुखिए deep breathe करिए क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा कि आपको hair loss है भी या नहीं कैसे determine करें बेकार में आप stress तो नही नहीं है वो बेकार में stress लेते हैं overthink करते हैं 4-5 बाल तूटते हैं normally as per studies 50-100 बाल तूटना लड़का लड़की के that's normal daily basis पे नहाते हुए work out करते हुए उसको धोते हुए that's normal stress लेना बंद करें सबसे पहला cause और important cause है genetics यानि कि आपके माता-पिता की history लोगों को बहुत बड़ grandfather के उपर depend करता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है अगर वो गंजे है तो आप भी होंगे अगर आपको early age में पता है identify कर लिया है तो आप अच्छी hair care करिए एक anti hair fall का regime आता है उसको proper follow करे नाचरल जो मैंने end of the video में बता है लेकिन बीच में बहुत important point है जैसे कि diet etc. तो पू हो दूसरा आप stress जाता लेते हो तीसरा आप chemicals बहुत लगाते हो जैसे dryer wax spray ठीक कैसे करें diet अपको अच्छी करनी है जो आपके लिए मैंने schedule बनाया है diet का उसको follow करना है दूसरा आपको chemicals कम से कम हफते में एक से दो बार से जादा नहीं use करने तीसरा इस पर थूया oil लगाना ह है जो bacteria और fungus को आपके बालों से हटाता है ये सारी चीजे करिए it will be effective तीसरा कौस आता है DHT level याने की dihydo testosterone ये body के अंदर naturally होता है थोड़ा complicated term है लेकिन hair loss के लिए बहुत ही major reason होता है usually आपकी sexual life के लिए साथी सास्थ बाड़ी में जो बाल आते है बाड़ी पर मास बढ़ता है उसके लिए responsible होता है लेकिन ये जब जादा बढ़ जाता है तो hair loss शुरू हो जाता है इसको control में कैसे रखें आपको exercise करनी है regular basis पे दूसरा smoking बिल्कुल नहीं करनी तीसरा आपको diet improve करनी है चौत आपको stress नहीं लेना अगला कौस आता है drastic weight loss या weight gain करना जब आपका body mass index एक लोगों की lifestyle थोड़ी बिगडी हुई है अगर हम अपने पूरवच को देखें तो उन लोगों के 60-70 तक भी hair fall नहीं होता था बाज strong घने रहते थे हमारे में teenage में ही शुरू हो जाता है hair fall क्या reasons है आपको चोटी-चोटी चीजे चेंज करनी है अपने lifestyle के अंदर सबसे पहला आपको अपना sleeping pattern ठीक करना है पूरा 6-8 गंटे सोना है दूसरा आपको अपना खाना घर का खाना है diet improve करनी है तीसरा smoking और alcohol में जादा indulge नहीं होना चौता stress चुटी-चुटी बातों पर ये generation बहुत जादा लेती है एक best solution है आप 10-15 minute daily meditation करना start करिए ये चीजे करेंगे आप आपको बहुत फरक बढ़ेगा अगला है immunity immunity से क्या होता है आपके बालों पर पैच हो गया या beard पर पैच हो गया जिसको हम कहते है alopecia areata अब उस पे होता क्या है आपका immune system आपको act करता है as a shield bad virus से बचाता है इस किस में क्या होता है आपका autoimmune system कभी-कभी bad virus या bad cells की जगा good cells या आपके hair follicles पर अटाक कर देता है वह ऐसा करता क्यों है जब आपके lifestyle changes बहुत जाद एक्स्ट्रीम हो आपके sleeping pattern खराब हो आपकी diet अच्छी ना हो आप बिल्कुल workout या physical activity ना करते हो इस case में वह कभी-कभी good cells पर या आपके hair follicles पर अटाक करेगा जहां पर बीच में एक patch बन जाता है बात करेंगे सबसे important चीज जो आपके hair loss को impact करती है which is your diet वह चीजे जो आपको avoid कर ली है वह कौनसी चीजे है जो आपका DHT level जो समझाया था वह rice करती है जो बढ़ाती है जिससे आपका hair loss होता है वह चीजे आपको नहीं घानी वह क्या चीजे है जैसे कि coffee हो जाता है जैसे कि spinach हो गया एक्ज ले लिए आपने omega 3 लेना है आपको जो ड्राइफ रूट्स हो गए pumpkin seeds हो गए vitamin c diet में डेली डालना है जैसे कि आप निम्बू ले सकते हैं कोई भी खटे fruit ले सकते हैं vitamin A के लिए आप साथ में carrot ले सकते हैं तो यह चीजों का ध्यान रखिए आपके बाल हमीचा स्वस्त रहें अब आती है सबसे important चीज की बात जो है आपका anti hair fall routine चाहे आपको genetics चाहे hormonal imbalance चाहे stress की वज़ा से diet की वज़ा से hair fall हो रहा हूँ सारी चीजों के लिए यह routine है natural है इसके अंदर एक drink है breakfast में जो specially बनाई है जिसके अंदर सारे nutrients हैं जिससे hair fall रुकेगा सबसे पहला आपको करना क्या है आपको 6-8 घंटे सोना है दूसरा आपको meditation करना है 10-15 मिनट तीसरा आपको तीन बार हफते के अंदर oil करनी है दो बार थूया oil से या किसी भी normal oil से तीसरी बार आपको 2-3 बून इसके अंदर lemon आड करना है जो fungus हटाता है आपके scalp के उपर से चौथा आपको breakfast में smoothie आड करनी है जिसके अंदर दो पीस आपके पपीते होंगे चार पीस आपके होंगे spinach यानि की पालक एक ebion 400 पंक्चर करके डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून आपको डालना है curd यानि की योगर्ट और इसके अंदर दो से तीन almond उपर dressing के त प्रोटीन डेली लेना है चाहे वह आप पनीर से लीजिए सोया बीन से तीन से चार अंडे लीजिए स्प्राउट्स काई है लेकिन थोड़ा amount of protein is very good for your hair ये करिए आपका hair follow के का इस दौरान आपको कोई chemical product यूज नहीं करना साथ दिन आपको फॉलो करना है effect देखने के और तो और कहीं लोगों को helmet hair follow होता है helmet जादा यूज करने से वो भी इस video के अंदर given है और कहीं लोगों ने मुझसे बूछा है multi vitamin जो बालों के लिए अच्छी होती है breakfast के बाद लीनी है वो a to z है और kera glow करके है वो budget के साब से आपको जो suit करें आप बात करेंगे वो ऐसा anti hair loss mask लगाने के लिए जो आपके हर scalp type के लिए अच्छा है और साथी साथ आपके fungal infections को खतम करेगा और DHT blockers होते हैं उसके अंदर जो आपके बाल नहीं गिरने देगा strength उंकी बढ़ाएगा क्या है उस mask के अंदर सबसे पहले आपको एक बनाना लेना है जिसको आपको रेपिय mash करना है चार से पांच बूंद आपको lemon डालना है यानि की नीमबू दो टेबल स्पून आपको olive oil डालना है एक टेबल स्पून आपको onion juice डालना है इसको अच्छे से mix करें बालो पे लगाए इसे scalp पे लगाए और 15 से 20 मिनिट बाद इसको shampoo से wash कर दे उसके बाद आपको conditioner य डालना है उसके अंदर लेकिन एक चीज़ का याद रखना है अगर आप एग वाला मास यूज करेंगे बनाना को replace करके तो उसके अंदर आपको conditioner यूज नहीं करना कहीं लोगों को extreme hair loss का case हो जाता है जब बाल पूरे खतम हो जाता है hair transplant के बारे में जाना है कौन सी tablet लेनी है hair gain के लिए कौन सी creams लगाते हैं कहीं लोग उनको artificial procedure के बारे में जाना है क्या price रहता है कितना effective रहती है वो सारी चीज़े one of the best dermatologist का मैंने interview लिया था उसके अंदर सब कुछ discussed है किन लोगों के लिए वो है कितना price है आप जाके वो वीडियो देखिए दोस्तों ये था मेरी त ड्रिंक जिससे आपके बाल श्ट्रॉंग होंगे ये सारी वो चीज़े थी मेरी तरफ से अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो इसको like करना share करना और comment में मुझे पताए कौन सा topic बनाओ और subscribe करना मत बूलना thank you